तो राम राम जी अगर सचे राम बग तो इस चैनल को सब्स्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, कौन से चहर से इस वीडियो देख रहे हैं। अंदर प्रदेश में एक फैक्टरी खुली है टाडा मोटर्स की, सेमी कंडुक्टर चिप्स वहाँ पर बनती हैं, पहले जितनी भी सेमी कंडुक्टर चिप्स थी वो भार से हम गानी पड़ती थी, जिसकी वैसे गाड़ी के जो पार्ट्स हैं, वो महंगे होते थे। फ्रेंट के लुक्स की बात करें, तो ओडी जैसी स्टाइल केस के हेड्लेंप्स आपको देखने को मिलेंगे, उसी के साथ-साथ ओल न्यू ग्रिल, एडास लेवल वन सूट बीस में दिया जाएगा, एडास लेवल वन में क्या होता है, ड्राइवर जो है बेसिकली उसको ध प्रूफ देखने हो मिलने वाली है, all new headlamps देखने हो मिलने वाली नीचे, fog lamps ग्रिल नहीं है, bumper का जो अपकर cutout है, वो उपर bonnet के साथ ही प्लेस कर दिया गया है, गाड़ी जो है बहुत जल्द लॉंच होने वाली है, आप लगा लीजे कभी भी मारुतिय सुजुकी इसका टीजर डाल सकती है, अलाकि आज social media platform पे लोगों ने पहली image डाल दी थी, जो हमने सबसे पहले आपको दिखाई थी, यह हैं exclusive looks जो हम लोग आप लोगों के लिए लेके आए हैं, इसके साथ साथ जब हमने इस गाड़ी को लदाक में टेस्ट होते हुए देखा, तो इसके front मे आप देख सकते हैं का जबरतस headlamps है, उसके साथ साथ ऊपर जो है, इसमें आप लोगों को यहां पे sunroof भी देखने हुए मिल रही है, तो कैस्यास को basically discontinue करके यहां पे जो मारतिय सुजुकी इंडिया है, वो desire को अब एक luxury sedan के रूप में पेश करने वाली है, बट यहां से इसका price होगा, चुकि मैंना आपको पहले ही reason बता दिया है, वो बहुत ही जादा कम रखा जाएगा, और इस गाड़ी को इतना जादा affordable होना जाएगा, कि हर कोई अब एक sedan गाड़ी ले सकता है, जो अभी वाली swift आती है, उससे इस गाड़ी की length भी लंबी करी जाएगी, इस से इस गाड़ी की माइलेज है, आपको 35 से लेके 40 km प्रती लीटर के आसपस देखने को मिलने वाली है, गाइस बात करें, गाड़ी के अंदर color options भी आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे, इसी के साथ साथ गाड़ी जो है, सबरदस्त looks के साथ आने वाली है, अलाई wheels की ब बनाया गया है, दोस्तों मैंने जब इस गाड़ी को सामने इस देखा था तो मेरे मुझ से सबसे पहला शब्द वाव निकला था, क्यूंकि जो गाड़ी है इतनी जादा amazing है, और इसके अंदर आपको UV tinted glass मिलेंगे, बनाई प्राइवेसी में भी कोई आप लोगों को दिक् आप लोगों को second base variant से ही देखने हो मिल जाएगा, यानि कि आपको top end model की भी जुर्त नहीं अपकी बार 30 से 35 किलोमेटर mileage के लिए, आज़ा guys याद होगा जब मैंने वीडियो की starting करी थी तो उस time मैंने बोला था कि इसमें आपको strong hybrid देखने हो मिलेगा, और साथ ही साथ इसके आपके शहर में कितने रुपे की गाड़ी जो आप लोगों देखने हो मिलेगी, इसी के साथ साथ आपके showroom में जो है कब गाड़ी हो के आ जाएगी, इसी के साथ साथ यहाँ पे बात करें, रियर में आप लोगों shark fin antenna, जो है टॉप end model मिलेगा, इंटीर की बात करें, तो इ बहुत ही अलग इंटीर्स देखने हो मिलेगे, इडास लेवल वन आ रहा है चूकी, तो आप लोग 3CD कैमरा, इसी के साथ साथ adaptive cruise control, और बहुत सारे जबर्दफ फीचर्स देखने हो मिलेगे, इसके base end model से ही जो है, आप लोगों को अब की बार automatic AC देखने को मिलने वाला है, automatic AC का मतलब यहाँ पर है कि जो dummy होगी, उसके looks होंगे, वो automatic AC जैसे होंगे, बट AC जो है, वो manual ही रहेगा, side profile की बात करें तो इस गाड़ी की length है, वो चार मीटर से कम ही रखी जाएगी, तो तेक्स ना लगे, बट फिर भी comfort के मामले में ये गाड़ी आप लोगों को सियाज स suspension से ही देख लिया था और interiors देख लिया था, बट desire ना यो लोग पिछले 3 साल से test करने लग रहे हैं, इस में जो internal sources है, उनने ये बता है कि desire अब तक की मारुति की सबसे सस्ती और सबसे comfortable गाड़ी रहने वाली है, दीगे, grand वितारा से तो हम compare नहीं कर रहें इसको, बट फिर भी जो अपनी cheapest segment की गाड़िया थी, यानि कि 10 लाग से मारुति की जितनी भी गाड़िया नीचे आती थी, उन सब में सबसे comfortable जो है desire facelift ही अपकी बार हमको देखने हो मिलने वाली है, interior में आप देख सकते हो, base and model में आपको all black interiors देखने हो मिलेंगे, इसी के साथ साथ यहा इस बात करें कि गाड़ी ना बहुती जादा amazing है और इतनी जादा जबरदस्त है जिसकी कोई हद नी, मात्र 5,99,000 में इसमें ऐसे भर-बर के features दिये हैं कि जो भी इसको लेना चाहिए, तो आप 100% अमने घर पे ला सकते हैं, interior में देख सकते हो, बीच में आपको 10.95 इसकी ब modes भी कई सारे देखने मिलेंगे, यानि कि आप बटन दबाओगे और आपकी गाड़ी जो आपके इशारों पे, मतलब जितनी भी चीज़े बोलनी स्टार्ट कर देगी, गाड़ी जो है वो कल भी launch हो सकती है, परसो भी launch हो सकती है, क्यों क्योंकि company ने फुली testing इसकी कर लिए है हर जगा और साथ ही साथ अब जो इसके हमारे जो variants है वो शोरूम में पहुचने स्टार्ट हो चुके हैं, गाइस, तो दोस्तों इसी के साथ साथ अगर हम बात करें, तो यहाँ पे जो है आप लोगों को मारुती सुजुकी में चार variants देखने हो मिलेंगे, LXI, VXI, ZXI औ और इसके साथ साथ, LXI optional, optional जो variant होगा, ADAS level 1 के साथ आने वाला है, और किसी model में ADAS नहीं देखने हो मिलेगा, तो guys, with this, इस video को end करते वे, आप अपनी शहर का नाम लिख दिजे, तागी आपके वहाँ पे कितने में गाड़ी launch होगी, उसके बारे में आपके सारी news बताते, बाकी engine options, जो एसमें 1.2 लिटर का 3-cylinder engine आपको देखने को मिलने वाला है, और ये engine जो है, बहुत ही ज़्यादा powerful होगा, लगभग 82 PS की power, एंड 175 Nm का torque जो है, आप लोग expect कर सकते हो, तो दोस्तों, आज की उड़ी में इतना ही था, हम उमीद करते हैं, कि आपको आज के मे मिलते रहेंगे, बाए-बाए, धन्यवाद, safe journey, drive safe, तो चलिए, राम राम जी